नमस्कार दोस्तों, आज है दिसंबर की आठ तारीख और आज का जो वीडियो है मैं वो अपने गार्डन का आपको हालचाल दूँगी, अपडेट दूँगी, जो भी मैंने वीडियोस इधर बीच बनाया है। हालाँकि मैंने वीडियोस बहुत कम बनाए हैं, काफ़ी कम हो गया है इधर मेरा वीडियोस बनाना। तो चलिए बस स्टार्ट करते हैं winter के फ्लावर पिटूनिया से। तो पिटूनिया देखिए वॉश बेसिन में मेरा ये लगा हुआ है और बहुत अच्छे से चल रहा है। ये कितना अच्छा देखिए फैल गया है। जितने भी मैंने लगाए थे छोटी छोटी सी इतनी सी सैपलिंग्स मैं लाई थी और वही लगाया था मैंने, तो ये बहुत अच्छे से चल रहे हैं। और दूसरा एक बात इसमें और आपको मैं बताना चाहूँगी कि मैं अपने जितने भी मेरे ये फ्लावरिंग प्लांट्स हैं ना, मैं इनमें पंद्रह दिन से पहले बिल्कुल भी कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं दे रही हूँ। ये देखिए, और आप पूरा छोटा छोटा मैं आपको निकाल के यहाँ से दिखाती हूँ। ये देखिए कितने छोटे छोटे ऐसे डिब्बे हैं ये, और इसमें सब में ये लगा हुआ है। ये कितना, और आपको बताऊँ मैं, ये मेरा पुराना है, पिछले साल का है ये वाला जो गुलदाउदी है। ये देखिए आप, सारी के सारी बर्ड्स इधर पूरा ये भरा हुआ है। और ये मेरा गमले में ये लगा हुआ है, ये भी मेरा लास्ट ईयर का है, मतलब इस साल का, ये दोनों इस साल के नहीं हैं। मैं आपको दिखाना सिर्फ इतना चाह रही हूँ कि मैं इस समय बिल्कुल भी गार्डन में उतना काम नहीं कर रही हूँ, बहुत ही कम, बस आके बस पानी दे देती हूँ। तो मेरे लास्ट ईयर के सारे हैं, और आप देखिए बिना किसी केयर के इतनी इतनी यहाँ पे कलियाँ भरी हुई हैं, पूरे भर गई हैं। क्योंकि गुलदाउदी में देखिए इसी तरीके से फ्लावरिंग होती है, तो ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा खाद दो। और ये मेरा देखिए जैसे पिटूनिया है, इसमें भी पूरा ये फैल रहा है इस तरीके से, अभी पूरा ये भरने वाला है। तो इसमें भी मैंने पंद्रह दिन पहले एक वीडियो बनाया था सब्जियों के और फलों के छिलकों का फर्टिलाइज़र, और मैंने ये देखिए इसी तरीके से मैं बना के रखती हूँ। तो अभी मैंने जैसे पंद्रह दिन पहले आपको बताया था, इस पर एक वीडियो बनाया था कैसे बनाना है और कैसे यूज़ करना है। तो बस मैं वही अपने प्लांट्स में ना आज दे दूँगी, क्योंकि अब पंद्रह दिन हो चुका है। तो आ, कहने का मतलब ये है ना कि बहुत ज़्यादा खाद की ज़रूरत ऐसे नहीं होती है, होती है फ्लावरिंग, वह भी फ्लावरिंग होती है तो हमको ज़रूरत होती है, लेकिन हमको सबसे ज़रूरत है ना मिट्टी तैयार अच्छी करना। मिट्टी अगर अच्छी तैयार रहती है ना तो आ, उसमें आप और धूप मिलती है तब अच्छी फ्लावरिंग होती है। तो और चलिए ये भी आपको दिखा दूँ, ये वाला जो मैंने गुलदाउदी लगाए थे, दो प्लांट मैंने लगाया था, आप लोगों को इसके साथ पूरा वीडियो इसका शेयर का था, पिंचिंग का शेयर किया था। आप इस समय देखिए अब इसकी सारी अलग-अलग बहुत सारी ब्रांचेज हो गई हैं और इसके इसमें बहुत सारे जब फूल निकलेंगे तो काफ़ी सारे निकलेंगे। तो एक तो ये था और दूसरा ये वाला था, मतलब दो पे मैंने वीडियो बनाया था। इसमें भी देखिए बर्ड आ रही है, किसी में देर आती है, किसी में हाँ, बहुत सारी वैरायटी होती है। इसके अलावा मेरे गुड़, ये वाला जो गुड़हल है ये भी अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है, इसमें भी काफ़ी सारी ये देखिए बर्ड है, ये है बहुत सारी बर्ड्स हैं ये देखिए। अच्छा, और ये देखिए आप मिट्टी की वजह से ना आप जित ये मैंने ऐसे थैलियों में, बोरियों में इस तरह से प्लांट लगा रखे हैं और बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं ये। तो मिट्टी बहुत अच्छी होनी चाहिए। एक आपको अपडेट मैं दे रही हूँ, ये देखिए नेस्टेशियम मैंने सेपलिंग्स छोटी छोटी सी लाई थी, मैंने बताया था कि गड्डियों में मिलते हैं हमारे यहाँ। तो ये देखिए सबके सब जो हैं, इसी को जब मैंने खाली किया था तो इसमें शकरकंदी मिली थी, अचानक से एकदम मिल गई थी मुझे शकरकंदी, वो स्वीट पोटैटो, उसकी मैंने कटिंग्स तैयार की थी, तो इसी को खाली किया था। उसी समय ये देखिए मैंने सब लगा दिया था और ये एक इधर लगाया था और ये इस तरह से, तो सबके सब इधर लग गई हैं। ये ये जब पूरा ऐसे लटकेगा ना और इसमें से फूल लगेंगे, ये हैंगिंग वाला प्लांटर है मेरा, अभी तो फ़िलहाल मैंने ऐसे रख रखा है। तो और बाकी मैंने सैपलिंग्स जो है लगाई थी, ये देखिए इसके कलंडुला की लगाई थी, तो कलंडुला में भी बर्ड्स आ गई हैं। और <laughs> मैंने जबकि बोला था आप लोगों से शुरू में कि मैं ज़्यादा winter के प्लांट नहीं लगाऊंगी, लेकिन हाँ जो जो थोड़े देखिए कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं ना जो बिल्कुल गार्डन में winter के नहीं हो तो winter का गार्डन एकदम अधूरा लगता है। कलंडोला हो गया, मारीगोल्ड हो गया, क्रिसेंथेमम हो गया, और ना डहेलिया जो है मैंने ये लगाए हैं ना, तो डहेलिया मैंने सीड से लगाए हैं। ये सारे जो डहेलिया हैं मैंने एक ही पॉट में चार में लगा दिया। बहुत सारे डहेलिया के हो गए थे, सैपलिंग्स हो गए थे, काफ़ी ज़्यादा हो गए थे। सीड से लगाने पे यही होता है कि काफ़ी सारे, अब ये देखिए इधर भी है, तो ये तीन एक में लगे हुए हैं, मुझे इनको रिपोर्ट करना है। मुझे किसी ने पूछा था कि सीड से लगाने पर क्या बल्ब्स बनते हैं, तो हाँ बनते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ। इधर मैंने एक्चुअली सीड्स में ना यहाँ पे लगाया था, तो का हो गए बहुत सारे। मैं आपको इसमें से देखती हूँ, शायद चलिए अभी नहीं, बाद में अच्छा देखूँगी, फिर इसको निकाल के मुझे देखना पड़ेगा ना किधर लगाएं। और एक ये देखिए, ये भी सैपलिंग्स मैंने उसकी लगाई थी वर्बीना की, छोटी छोटी सी आप देख रहे हैं ना, ये सब भी लग गई हैं, ये देखिए। और आपको ना कलंचो मैं दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने ये कलंचो हाइब्रिड वाला है, इसको मैंने उससे लगाया था, स्टेम कटिंग से लगाया था, तो ये लग गया है। और जो एक लीफ से लगाया था, तो ये देखिए लीफ से, सिंगल लीफ से लगाया था, तो उसका यहाँ पे आप देख रहे हैं ना नया प्लांट निकला है। बाकी देसी वाले तो बहुत हैं, ये सब तो ऐसे ही लगा रखे हैं इसको, इनको तो देसी वालों को तो आप कहीं भी लगा लो, ये सब लग जाते हैं। और ये देखिए देसी, ये देसी वाला है, इसमें भी बड आ रही है। इसको धूप की ऐसे खास ज़रूरत नहीं होती, आप अपना कहीं भी मॉर्निंग की दो तीन घंटे की, दो घंटे की भी धूप मिल जाए ना, उतना ही काफ़ी है। बाकी टमाटर की मैंने टू जी कटिंग कर दी थी, थ्री जी अब ये देखिए कर रही हूँ, करूँगी। और इसके बाद हालांकि यहाँ देखिए फ्लावर आने लगा है, लेकिन मैं इसको अब फिर से ऐसे यहाँ से ये देखिए, इसके बाद इतनी ज़बरदस्त इसमें से फ्रूटिंग होगी ना। और ये लगा भी किस में है, ये देखिए थैलियों में, सब बहुत सारे प्लांट मैंने ऐसे थैलियों में ही लगे। अभी इसको भी मुझे रिपोर्ट करना है, <laughs> मैं बाहर वीडियो में मैं यही बोलती हूँ। अभी जो मदर प्लांट था वो ऐसे के वैसे ही है, इधर से नया प्लांट मेरा और तैयार हो गया है, वेरीगेटेड चाइनीज़ का, ओह वायलेट का, चाइनीज़ वायलेट का। खूब सारे इसमें भी फ्लावरिंग हो रही है, ये देखिए।
बोगनविलिया की वैरायटी देखिए, आठ दिसंबर है और कई सारी वैरायटी हैं जो अभी भी फ्लावरिंग कर रही हैं। ये देखिए, ये बहुत सारे कर रही हैं, और भी दिखाती हूँ। एक ये वाली, ये तो बहुत ही सुंदर लगती है, कलर चेंज इसका होता है, ये बहुत बहुत ही बढ़िया, सभी कर रही हैं, मैं तो ये देख रही हूँ। ये देखिए लगभग लगभग सभी। एक अपडेट आपको ये वाला देखिए, पर्पल हार्ट का मैंने ये लगाया था, तो इसकी कटिंग आपको बताई थी, ये भी लग गई है। एक वीडियो दोस्तों मैंने ये देखिए कैना लिली का, ये भी थैली में ऐसे ये इसमें लगाया था, ये भी ये लग गया है। इसमें ये देखिए नए पत्ते यहाँ से अंदर से, ये देखिए ये वाला, ये नया पत्ता निकल रहा है। बाकी दोस्तों बहुत सारे ऐसे प्लांट्स हैं, बहुत सारे अपडेट हैं, अगर मैं देने लगूँगी तो आ, ये वाला देखिए, इसको स्थल कमल बोलते हैं, दिखा रही हूँ सेकेंड आपको मैं इधर से। ये देखिए इसको मैंने लगा दिया था, इसको ना बहुत देखना पड़ता है, इसमें काफ़ी सारे मिलीबग होते हैं, तो ये लग चुका है। और ये देखिए इसमें बड भी आ गई है, इस पर वीडियो बना दूंगी। बहुत मतलब इसका कलर चेंज होता है, पिंक और वाइट हो जाता है, वाइट खिलता है फिर पिंक हो जाता है। और हम मज़े की बात ये, एक ऐसी वाइन पड़ी हुई थी इस पर, ये देखिए साइज़ की गणेश बेल भी बोलते हैं इसको, इसमें फूल इसमें भी अभी आ रहा है। अब मेरी हल्दी भी जो है वो हार्वेस्ट के लिए तैयार हो गई है। मुझे इसको हार्वेस्ट करना एक्चुअली ना, मुझे दोस्तों गार्डन में बहुत सारे काम करने हैं, जैसे कि आपको पता ही है, खुद ही करती हूँ मैं गार्डन में सारे काम। जो पुराने व्यूअर्स उनको पता है, नए वालों को मैं बता रही हूँ जो लोग पहली बार आए हैं मेरे चैनल पे। तो इस चक्कर में ना अब ये देखिए पूरा ये झाड़ू वाड़ू सब यहाँ सफाई करनी है, ये सब जो सूखे पत्ते हैं अब इनको फेंकूंगी नहीं। ये देखिए इस तरह से मैं ये यहाँ पे ऐसे भर भर के पूरे ये रख रखा है और थोड़ा सा ना मॉइस्चर बना के रखती हूँ। ये देखिए यहाँ ऐसे सब पूरा धीरे धीरे करके ना ये पत्तियों की खाद बन जाती है। इस पर मैंने एक वीडियो बनाया था, ये देखिए ये ये वाली बकेट पे, हालांकि ये सूख गया है, इसको गीला होना ज़रूरी है। तो एक अपडेट आपको मैं और देती हूँ। ये देखिए मेरा हर श्रृंगार का प्लांट है, मेरा गमला टूट गया था तो टूटा मतलब उसको मैंने रिपोर्ट किया था। ये देखिए सीमेंट वाले में फिर लगाया था, तो ये तो लग तो गया है सारी, ये देख रहे हैं सब नई नई पत्तियाँ आ गई हैं। हालांकि मैंने सोचा था मैं फरवरी अरवरी में करूँगी, लेकिन अब गमला ही टूट गया तो मजबूरन मुझे फिर रिपोर्ट करना पड़ा। ये देखिए बैगन खूब निकल रहे हैं और वही पॉलीथीन पॉली बैग में सब में लगा रखे मैंने। अब देखिए मुझे जैसे ये खाली करना है गमला, अब इसमें पूरे सीड्स तैयार हो गए हैं गुलमेहंदी के, वही करूँगी और ये सब फैल जाएंगे, गिर जाएंगे, इधर उधर हो जाएंगे सारे। तो बहुत सारे गार्डन में तो बहुत काम होते हैं, अगर खुद करो काम तब तो गार्डन में बहुत सारे काम है, नहीं तो फिर पानी देने के अलावा कोई काम नहीं है। परमानेंट प्लांट सब मैंने इस साइड में रख रखे हैं और जो है बस खाली पानी देने का काम करती हूँ। फर्टिलाइज़र अब बिल्कुल भी इस समय जितने परमानेंट प्लांट्स हैं ना उनमें नहीं दे रही हूँ। हालाँकि कोई कोई हैं ऐसे, अब जैसे ये देखिए मेरा ये भी लगा हुआ है, जो नए व्यूवर्स हैं उनको बता रही हूँ, ये मेरा चंपा ये देखिए पॉलीथिन में लगा है, उधर बैग्स में लगा हुआ है, बैग देखिए इधर आपको दिखाती हूँ, तो सब इधर साइड में रख रखा है। और ना मुझे ये देखिए इसमें फ्लावरिंग तो हो रही है, बड्स तो आ रही है, ये देखिए अब इस टाइम खिला नहीं है, तो ये मुझे ना इसका सीड लग रहा है, ये देखिए ये सीड पॉड लग रहा है, ऐसा लग रहा है मुझे ये सीड पॉड ही है चंपा का। और कनेर का भी, कनेर <clears throat> कनेर में तो सीड पॉड रहता है तो मैं हटा देती हूँ जिससे कि फ्लावरिंग होती रहे। ये देखिए ये रेड वाला है। तो चलिए कुछ आपको अपने वो इंडोर प्लांट्स का भी अपडेट दे दूँ। आइए आपको मैं अपना कुछ इंडोर प्लांट्स का भी अपडेट दे दूँ। तो देखिए इंडोर प्लांट्स में ऐसा कुछ रहता नहीं है, जैसे कि winter में तो बिल्कुल ही ग्रोथ रुकी होती है, तो फिर भी देखिए मेरा ये फिलोडेंड्रन है ना, इसमें नया पत्ता निकल रहा है। बाकी सारे ही प्लांट्स की ग्रोथ एकदम स्लो रहती है, होती है लेकिन धीमे धीमे होती है, स्लो होती है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल ही नहीं होती है। बस हमको थोड़ा सा जैसे क्रोटोन है तो क्रोटोन अब धूप में वैसे तो रख सकते हैं, winter है, लेकिन इसमें वाइट फ्लाइज़ का बड़ा चक्कर हो जाता है। एक बार वाइट फ्लाइज़ लगता है तो थोड़ा सा वो ख़राब होने लगता है, तो बस ये ध्यान देती हूँ मैं। और बाकी यहाँ पे बस मिट्टी सूख गई तो पानी दे दिया। और ना दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाया था तो उसमें बताया था कि मैंने किचन में ये प्लांट अपने रख रखे हैं, स्नेक प्लांट, जीजी प्लांट, और ये एक तो मैंने एलोवेरा भी रख रखा है, स्नेक वो भी रखा है मैंने, स्पाइडर प्लांट भी। तो मेरे से किसी ने पूछा कि यहाँ पे ख़राब नहीं होता, तो आप एक बात, एक चीज़ का गौर करिए, मैंने विंडो के पास में रखा हुआ है तो विंडो से थोड़ी सी नेचुरल लाइट आती है। बाकी ये तो बिल्कुल ही सिंक के पास में मैंने ये वाला जीजी प्लांट एक ख़रीदा था ना, एक ख़रीदने के बाद रिपोर्ट किया तो बहुत प्लांट बना दिए थे मैंने। और बाकी सब एग्लोनिमा वो सब सब ठीक ठाक चल रहे हैं। कुछ इसमें अभी कोई भी खाद आप मत दीजिए, अभी मत दीजिए, फरवरी में दीजिएगा, और इतनी जल्दी जल्दी नहीं ज़रूरत होती है। बाकी देखिए मैंने इस फाइकस को ना जब प्रून किया था एक बार मैंने, तो थोड़ा सा शेप देने के लिए, तो उसकी ना मैंने कुछ कटिंग्स यहाँ पे ऐसे ऐसे बस मिट्टी में लगा दी थी, तो ये कटिंग लग गई है, काफ़ी टाइम हो गया है इसको यहाँ पे। अब मुझे इसको निकाल के किसी जगह दूसरी जगह पे शिफ्ट करना पड़ेगा। दो कटिंग्स यहाँ पे तैयार हो गई हैं। और बाकी दोस्त दोस्तों ये वाला जो डॉलर प्लांट है, चाइनीज़ मनी प्लांट, इसको मैंने अभी ही जल्दी ही बस रिपोर्ट किया और इसके भी मैंने दो तीन प्लांट बना दिए थे। तो सेट हो गया है वो शायद। और बाकी मेरा जैसे देखिए ये गुलाब है, ये वाला बिना कांटों का है। ये वाला गुलाब जो है ना कांटों वाला नहीं है, इसको इसकी मिट्टी सारी हटा के मैंने रेड वाली सॉइल हटा के और तब इसको लगाया था। तो ये देखिए खूब अच्छे से इसमें इसका अपडेट भी आपको मैं दे रही हूँ। ये देखिए, तो इसका लिंक भी दे दूँगी। खूब सारी इसमें बर्ड्स आई हुई हैं, बहुत आई हुई हैं सब तरफ से। ये देखिए इधर छोटी छोटी सी इसके फूल इसी तरीके से होते हैं। बाकी सभी जो भी मैंने थोड़ा लेट प्रूनिंग की थी, तो लेट प्रूनिंग करने की वजह से ये देखिए, हालांकि अब इसमें पहले देखिए नई नई रेड कलर की लीव्स आई और ये देखिए यहाँ पे बर्ड सब, ये देखिए ये ये इंग्लिश गुलाब है, इसकी प्रूनिंग पर भी वीडियो मैंने बनाया था। अच्छा, तो अब सब में ये देखिए सब में बर्ड्स आना शुरू हो गई हैं। वही बात है कि लेट की बात है। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको दिखाती हूँ, ये वाला जो मेरा गुलाब था ना, ये बड़े गमले में, इससे इसकी जब मैंने प्रूनिंग की थी ना, तो इसकी ब्रांच मैं आपको दिखाती हूँ, मैंने फेंकी नहीं थी, मैंने इसको ना लगा दिया था। और कैसे लगाया क्या किया, अगर आपको जानना हो तो आप पूछिएगा, तो मतलब कमेंट में बताइएगा तो मैं बता दूँगी। ये देखिए, ये कटिंग जो प्रून करने के बाद जो कटिंग थी ना, वो फेंका नहीं था वो। और ये देखिए सब सेट हो गई है, इसमें से नई नई पत्तियाँ आ गई हैं। तो मेरे जितने भी वैसे भी देसी वाले गुलाब हैं ना, वो सब कटिंग से ही तैयार किए हुए हैं। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको मिलूँगी बहुत जल्दी। मुझे इसको रिपोर्ट करना है, क्योंकि देखिए इसकी ग्रोथ का जो टाइम होता है ना सकुलेंट्स की, वो अभी होता है, बहुत अच्छा होता है और सेट होने का भी। और आप ये देखिए, मुझे इसको आप देख रहे हैं, इसकी एयर एरियल जो रूट्स हैं छोटी छोटी सी ये दिख रही हैं, तो इसको भी मुझे लगाना है। और एरियल रूट क्यों निकलती है आ, आपको मैं जब वीडियो बनाऊंगी ना तब बता दूंगी, क्योंकि अब मिट्टी बहुत सख्त हो गई है। देखिए आवाज़ सुन रहे हैं, कितनी सख्त है इसकी मिट्टी। तो मैंने इसको तो खैर अंदर रख देती हूँ कि कहीं बारिश वारिश हुई, पता चला मैं ध्यान नहीं दे पाई तो ख़राब हो गया। अभी बस बाहर लाई हूँ। तो चलिए ठीक है, अब मैं आप लोगों से मिलूँगी बहुत ही जल्दी से। आ, कोशिश करूँगी जल्दी जल्दी वीडियो बनाने की, नहीं और ठीक है। और सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर नहीं किया है तो, जिससे कि आपको आ, मेरे सारे वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अगर आप ऑल वाला जो वो होता है ना बेल, उसको दबा देंगे, ठीक है। चलिए बाय, thank you. बहुत सारे लोग बोलते हैं कि मैम नोटिफिकेशन नहीं मिलता है, नोटिफिकेशन नहीं मिलता है, तो वही बात है बस। इसीलिए देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये वाला मैं बोल रही हूँ, एक मैंने इसमें लगाया था, ये चाइनीज़ मनी प्लांट, ये भी सेट हो गया है। और अब यहीं पे मैं रख देती हूँ, थोड़ा सा बारिश आए अभी सकुलेंट जब तक रिपोर्ट नहीं कर रही हूँ तब तक। और बाकी मेरे वो सभी प्लांट ठीक चल रहे हैं। अगर आपको ठीक लगा हो वीडियो तो लाइक करिएगा, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.